हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए नए नए वीडियोज देखने के लिए नमस्कार दोस्तो यूर हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तो जामुन की गुटली फैंकने की बजाए यदि आप इसका इस तरह से इस्तमाल करते हैं तो यह बहुत सी हैल्थ प्रॉबलम को दूर करती है आए जानते हैं कैसे जामुन खाना तो हर किसी को पसंद होता है गर्मियों में लोग आंग के अलावा जामुन खाना भी पसंद करते हैं जामुन ज्यादतर बरसात की मौसम में आता है स्वाद में यह भूधी टेस्टी होने के साथ यह सिहत के लिए भी बहुत फायदे मंद होता है जामुन खाने के बाद आप गुठलियों को फैंक देते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि यह भी हमारी सिहत के लिए बहुत फायदेमंद होती है विटामिन A और विटामिन C के गुनों से भड़पूर जामून की गुठलिया पाचन क्रिया को ठीक रखने के साथ साथ कई बीमारी को दूर करने में भी मदददार होती है तो आप भी इने फैकने से पहले जरूर जान ले जामून की गुठली के ये सिहत से जुड़े फायदे दोस्तो गुठलियों को इस्तमाल करने का तरीका आईए जानते हैं जामून की गुठलियों को इस्तमाल करने से पहले उन्हें अच्छी तरह से धोले इसके बाद इन्हें धूप में रखकर अच्छी तरह से सुखा लें इसके बाद गुठीयों के चिलके उतारकर उनके छोटे-छोटे टुकड़े कर लें अब इन्हें मिक्सी में डाल कर बारीक पीस लें इसका आप powder बना लें और इस powder को आप किसी CC में भर लें जामुन की गुठलियों के क्या फायदे हैं अब आई हम बात आते हैं आपको दोस्तो पहला फायदा है diabetes रोगियों के लिए diabetes रोगियों के लिए इस powder का 7 बहुत फायदा मंद होता है इससे सुगर कंट्रोल में रहती है रोजाना सुबह खाली पेड़ गुनगुने पानी के साथ इस powder का 7 diabetes रोगियों को जरूर करना चाहिए दूसरा स्वास्ते लाब kidney stone की problem को ठीक करता है kidney stone होने पर जामुन की गुठली का powder बहुत फायदे मंद होता रोजाना सुबह साम पानी के साथ एक चमबच पाउडर का सेवन करें आपकी kidney stone की समस्य कुछी समय में दूर हो जाएगी तीसरा पेचेस की समस्य अगर आप पेचेस की समस्य से परिसान है तो दिन में दो से तीन बार गुनगोंने पानी के साथ इस पाउडर का सेवन करें आपकी problems मिंटों में ही दूर हो जाएगी तीसरा फायदा पीरेट्स के दर्द से रहाद पीरेट्स में ज्यादा bleeding या दर्द होने पर भी पाउडर का सेवन बहुत फायदे मंद होता है इससे रहात पाने के लिए जामुन की गुठलियों और पीपल की चाल का powder मिक्स करके एक चमच पाउडर को दिन में दो से तीन वाई ठंडे पानी के साथ पिएए चौथा फायदा दातों और मसूडों की समस्या के लिए अगर आपको दातों और मसूडों में दर्द या ब्लेडिंग की समस्या है तो इससे मंजन की तरह इस्तमाल कर सकते हैं नियमेत रूप से इस पाउडर से मंजन करने पर आपकी प्रॉब्लम कुछ ही समय में ठीक हो जाएगी पांचमा जलन या घाओ को ठीक करने के लिए अगर शरीर पर कोई फफोला जलन या घाओ है तो इस पाउडर को पानी में मिलाकर घाओ पर दिन में दो बाल लगाए नियमेत रूप से लगाने से घाओ और जलन कुछ ही समय में ठीक हो जाता है चड़ा फायदा बच्चों का पेशाप करना कई बच्चे बिश्तर में पेशाप कर देते हैं बिश्तर को गीला कर देते हैं यह उनकी बुरी आदत होती है इनकी इस आदत को दूर करने के लिए उन्हें दिन में दो बार इस पाइडर को आधा आधा चमच पानी के साथ पिलाएं आपको कुछ ही दिनों में अशर दिखेगा और बच्चा बिश्तर पर पिसाप करना छोड़ देगा तो दोस्तो हमें उम्मीद है कि आपने आज जामुन की गुठलियों के फायदे जरूर जाने हो ज़िए आपको आज की जानकारी पसंद आए तो आप इसको अधिक साथिक लाइक और शेयर करना ना भूले और इसी तरह की वीडियोज देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ने आपको लिए क्योंकि हम इस वायर्वेदिक उपायवायर्वेदिक जानकारी लेकर आते हैं जो आपके स्वास्त को स्वस्त रखेगे